कि स्वामलेकों वीवर्स अमीद करता हूं सब वीवर्स खायदे से होंगे वेल्कम टु साक्टीच चैनल करें लाइक करें और बहले अगन को दुबाह ना भूलेगा ताकि आपको हमारी आने वाएं नहीं वीडियो असानी से पहुंच सके ठीक है तो आज हैं स्ट्रेट फिसक्स का टॉपिक पढ़ेंगे ठीक है उसके बार दिसक्स करेंगे तो टैम वेस्ट के वेगर चलते हैं अप लिट्स और दो फॉर्म आफ अस तसोलिट्स और दो फॉर्म आप मैटर इन विच एटम्स और मैटर की जिसके अंदर एटम्स और मलेक्यूल एक दूसरे के साथ स्ट्रॉंग बांड होते हैं ठीक है उनका टैफिनेट वालियम होता है है उनकी डेफिनेट शेप भी होती है वह उस वक्त तक चेंज नहीं हो सकते हैं जब तक उनके ओपर बहर से को इस्टरनल फोर्स अप्लाई ना की जाए ठीक है तो सॉलिट स्टेट फिजिक्स के हैं सॉलिट स्टेट फिजिक्स इस स्टुड़ी ऑफ फिजिकल प्रोपर्ट है ना ठीक है तो स्टुड फिजिक्स का यह तो प्रोपर्ट फिजिक्स कीみたいẹंति ना स्टुड थीर स्टॉट पोर्टिट लेस देखके है थर्मल एक्टिकल एंड मेगनेटिक प्रपर्टीज ठीक है तो यह तिस विए स्ट्रीट फिजिक्स की डेफिनिशन नेस्ट विए क्लासिफिकेशन और सॉलिड है क्लासिफिकेशन में इसकी टाइपस इतनी है इसकी क्रिस्टालाइन और दूसरी नौन क्रिस्टालाइन और अमफरेस्ट तो पहले हम क्रिस्टालाइन इसके चीज़ है विन दा कॉंस्टिनेट अटम्स ऑफ सॉलिड और रेंट इन डेफिनेट रेगुलर एंड रिपीटिट जियुमेट्रिक पैटरन त्रो आउट दा इंटार थ्री दिमेंशनल नेटवर्क आप क्रिस्टाल देन दे सोलिड इसकार्ड क्रिस्टालाइन सोलेट ठीक है वो गते हैं अटम्स ऑफ सॉलिड को इस तरह आरेंज किया जाए कि वो डेफिनेट रेगुलर शेप हो यह रिपीटिट जिमेट्रिकल पैटर में हो ठीक है और इंटार थ्री डिमेंशनल नेट्रक आप त्री डिमेंशनल नेट्रक आप क्रिस्टाल में हो देन जो सॉलिड क सि фोर्म बनेंगे मिन कृली कैए Wirk號 कहेंगे इसकी जैने वह जैंपल प्गेस्टन में सोलिड इंकलोव डामेंट्स हैं मैट madam देखो कि आपने त्री इमिंशनल होते हैं मैट को मinekर सुर ठीक है और यह ठीक है मैं पीक्रीजाइट गी है यहाँपे erosion क्परच्छर आप और रिफेशन सी फिगर में कहता है दिसके में टिक फिक्चर आफ क्रिस्टल एंड सोलिट कि इस पर्टिकल्स और अरेंज्ट इन रिपीटिंग पैट्रों यह देखें रिपीटिंग पैट्रों में रहे हैं रिपीट हो रहे हैं ठीक है इस नेटर इस नाउन इस थ्री डिमेंशनल नेटर जो आपस में क्या हो रहे हैं रिपीट हो रहे हैं उसका स्मॉलेंट यूनिट है उसका हम क्या बोलेंगे जो लेंगे if we see the x-ray of crystal this arrangement of the unit cell will be clearly visible तो अगर हम इसको x-ray of crystal end में देखेंगे तो unit cell हमें clear visible को मतलब है कि हम चीज़ को देख सकते हैं ठीक है the spaces between the atoms are very less due to high intermolical forces इनके अंदर spaces होती है वो क्या होती है very less होती है कि इस वेस्ट बिल्कुल space नहीं है इसके अंदर क्यों यह intermolical forces आवस में लग रही है forces आवस पर जाएंगे तो क्या है यह molecules आपस में क्यों हो रहे है क्लाइट कर रहे हैं दूसरे को इस युनिफर्म थ्रोवाइट और दा स्ट्रेक्चर क्रिस्टल्स है वा लॉंग रेंज अडर विच मेंज अर्विच मेंज अर्वेंट आफ एटम इस रिपीटिड ओर अग्रेट डिस्टेंस तो यह तो टॉपिक अमरा क्रिस्ट्राइट के लिए से वाले से उसके आमने आपने दो प्राप थी17 अब kleinerPh comme आब लिया किश्ट्रानस अडिकी ऑधी में लिट दूसरी तक्रोपिकoria पढ़ें गे इस टेनतम इसलोड़्ी परापर्टीस वाूटेंगे अपर हम पार्ष अ च्ट्रेक्स्टी पढ़ेंगे धिक है तो इतने उ लगली мало फीज